Waheguru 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 Waheguru.
इस भाग में हम आपको दर्शन करवाएंगे गुरुद्वारा बाबा मोतीराम मेहरा, गुरुद्वारा श्री रथ साहिब, गुरुद्वारा शहीदी बुंगा भाई संगत सिंह जी का, गुरुद्वारा शेवी पातशाही, गुरुद्वारा शीशगंज, गुरुद्वारा श्री bibaangarh sahib, गुरुद्वारा श्री ज्योति स्वरूप साहिब और अंत में diwan todar mal haveli के।
श्याम सुंदर तज नींद क्यों आई जी श्याम सुंदर तज नींद क्यों आई। महा
अब हम जिस स्थान के दर्शन करने जा रहे हैं, ये गुरुद्वारा बाबा मोतीराम मेहरा जी की याद में बनाया गया है। ये वही बाबा मोतीराम मेहरा है जिन्होंने अपनी जान पर खेलकर ठंडा बुर्ज जाकर दोनों छोटे साहबजादों को दूध पिलाया था।
सुंदर तज नींद क्यों आई जी श्याम सुंदर तज।
दर्शन करने के बाद मैं यहाँ के हेड ग्रंथी भाई हरदीप सिंह जी से भी मिला। मैंने उनकी ज़बानी यहाँ के इतिहास के बारे में जाना, तो आइए सुनते हैं उनकी ज़बानी बाबा मोतीराम मेहरा जी के बारे में।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸੋ ਆਪ ਜਿਸ ਸਥਾਨ ਤੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਇਹ ਧੰਨ ਧੰਨ ਅਮਰ ਸ਼ਹੀਦ ਬਾਬਾ ਮੋਤੀ ਰਾਮ ਮਹਿਰਾ ਜੀ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਅਮਰ ਸ਼ਹੀਦ ਬਾਬਾ ਮੋਤੀ ਰਾਮ ਮਹਿਰਾ ਜੀ ਜੋ ਕਿ ਸੂਬੇ ਵਜੀਦ ਖਾਨ ਦੇ ਲੰਗਰ ਵਿੱਚ ਹਿੰਦੂ ਕੈਦੀਆਂ ਨੂੰ ਭੋਜਨ ਛਕਾਉਣ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਜਦੋਂ ਮਾਤਾ ਗੁਜਰ ਕੌਰ ਅਤੇ ਬਾਬਾ ਜੋਰਾਵਰ ਸਿੰਘ, ਬਾਬਾ ਫਤਿਹ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਠੰਡੇ ਬੁਰਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੈਦ ਕਰਕੇ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਤਾਂ ਅਮਰ ਸ਼ਹੀਦ ਬਾਬਾ ਮੋਤੀ ਰਾਮ ਮਹਿਰਾ ਜੀ ਮਾਤਾ ਜੀ ਅਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਲਈ ਲੰਗਰ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪੁੱਜੇ, ਤਾਂ ਮਾਤਾ ਜੀ ਨੇ ਮੁਗਲ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਭੋਜਨ ਖਾਣ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਫਿਰ ਅਮਰ ਸ਼ਹੀਦ ਬਾਬਾ ਮੋਤੀ ਰਾਮ ਮਹਿਰਾ ਜੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਆ ਕੇ ਆਪਣੀ ਮਾਤਾ ਅਤੇ ਘਰਵਾਲੀ ਨਾਲ ਸਲਾਹ ਕੀਤੀ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮਾਤਾ ਜੀ ਅਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਦੁੱਧ ਨਾਲ ਸੇਵਾ ਕਰੋ।
ਤੇ ਅਮਰ ਸ਼ਹੀਦ ਬਾਬਾ ਮੋਤੀ ਰਾਮ ਮਹਿਰਾ ਜੀ ਆਪਣੇ ਘਰੋਂ ਗਰਮ ਕਰਕੇ ਦੁੱਧ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਤਿੰਨ ਰਾਤਾਂ ਦੁੱਧ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ। ਪਹਿਰੇਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰਵਾਲੀ ਦੇ ਗਹਿਣੇ ਅਤੇ ਹੋਰ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸਮਾਨ ਦੇ ਕੇ ਉਹ ਲੰਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਮਾਤਾ ਗੁਜਰੀ ਲੰਗਰ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਬਰੋਟੇ ਦਾ ਦਰਖਤ ਦੱਸਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਦਾ ਟਾਹਣਾ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਠੰਡੇ ਬੁਰਜ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗਦਾ ਸੀ। ਉਹ ਬਰੋਟੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨੂੰ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਦੁੱਧ ਦੀ ਸੇਵਾ ਨਿਭਾਉਂਦੇ ਰਹੇ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਸੂਬਾ ਵਜ਼ੀਰ ਖਾਨ ਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਤਾਂ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੀ ਸ਼ਹੀਦੀ ਤੋਂ ਉਪਰੰਤ ਅਮਰ ਸ਼ਹੀਦ ਬਾਬਾ ਮੋਤੀ ਰਾਮ ਮਹਿਰਾ ਜੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਕੋਹਲੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੀੜ ਕੇ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ।
श्याम सुंदर तज नींद क्यों आई जी श्याम
आइए दर्शन करते हैं उन दो गिलासों के, इसमें बाबा मोतीराम मेहरा छोटे साहबजादों को दूध पिलाते हैं।
नींद क्यों
चलिए,
महामोहनी महामोहनी दूता लाई श्याम सुंदर तज नींद क्यों आई जी श्याम सुंदर तज नींद क्यों आई।
इसके बाद जो अगला स्थान है वो है गुरुद्वारा श्री रथ साहिब। ये गुरुद्वारा बाबा मोतीराम मेहरा से सिर्फ सौ मीटर की दूरी पर स्थित है।
श्याम सुंदर तज नींद क्यों आई।
माता गुजरी जी और दोनों साहबजादे बाबा जोरावर सिंह जी, बाबा फतेह सिंह जी को जब मोरिंडा से बंदी बनाकर लाया जा रहा था तो इसी स्थान पर उनकी सवारी को रोका गया था ताकि वजीद खान तक ये खबर पहुंचाई जा सके। और यहीं पर माता गुजरी जी और दोनों साहबजादों को कुछ देर के लिए रखा गया था और सरहिंद से सैकड़ों श्रद्धालु उनके दर्शन करने के लिए आए थे। उन्हीं की याद में ये गुरुद्वारा रथ साहिब बनाया गया है।
श्याम सुंदर तज नींद क्यों आई जी श्याम सुंदर तज नींद क्यों आई।
इसके बाद जो अगला स्थान है वो है शहीदी बुंगा भाई संगत सिंह जी का। ये रथ साहिब गुरुद्वारा के बिल्कुल साथ में बना हुआ है। अब हम दर्शन करेंगे शहीदी बुंगा भाई संगत सिंह जी का। जब guru gobind singh ji चमकौर की गढ़ी को छोड़कर निकले थे, तब उन्होंने निकलने से पहले अपना लिबास भाई संगत सिंह जी को पहना दिया था, क्योंकि वो उनके हमशक्ल थे। बाद में भाई संगत सिंह जी चमकौर की गढ़ी में मुगलों से लड़ते हुए शहीद हो गए थे और कुछ लालची लोगों ने उनका शीश काटकर सरहिंद ले आए थे, क्योंकि सरहिंद के सूबेदार ने guru gobind singh ji पर जिंदा या मुर्दा पकड़कर लाने पर इनाम रखा हुआ था। बाद में जब वो शीश शिनाख्त के लिए माता गुजरी जी और दोनों साहबजादों के सामने पेश किया गया तो उन्होंने साफ इनकार किया कि ये शीश उनके पिता guru gobind singh ji का नहीं है, बल्कि भाई संगत सिंह जी का है। guru gobind singh ji में अथाह श्रद्धा और प्रेम रखने वाले दो सिख भाई बगौर सिंह जी और भाई मगर सिंह जी ने यहाँ पर खड़े दोनों पहरेदारों को मारकर भाई संगत सिंह जी के शीश का यहाँ पर संस्कार कर दिया और फिर उन्हीं दोनों पहरेदारों के घोड़ों पर बैठकर सतलुज नदी में जाकर अस्थियों का विसर्जन कर दिया।
नैनी मेरे प्यारिया, नैनी मेरे गोविंद,
गुरुद्वारा शेवी पातशाही के दर्शन करने के बाद मैं निकल पड़ा शीशगंज गुरुद्वारा की तरफ, जो ठीक यहाँ से सौ मीटर की दूरी पर बना हुआ है। जिस पुल पर मैं चल रहा हूँ यह उसी समय का ऐतिहासिक पुल है जो बिना किसी सरिये या बिना किसी सहारे के आज तक ज्यों का त्यों खड़ा है।
नैनी जी बस मेरे प्यारिया,
अठारहवीं सदी में सिखों को मारना गैर ऐतराज योग्य करार दे दिया गया था। सिखों के काट कर लाए गए सिरों की कीमत अस्सी अस्सी रुपए लगाई गई थी। इनाम के इसी लालच में सिखों के सिरों को बैलगाड़ियों में भरकर लाहौर से दिल्ली की ओर ले जाया जा रहा था, तो इसी स्थान पर सिखों ने उन गाड़ियों को रोककर उन सिरों का संस्कार कर दिया था।
जियो मन।
अब हम जिन स्थान के दर्शन करने जा रहे हैं वो है गुरुद्वारा श्री bibaangarh sahib.
सत्रह सौ चार ईस्वी को उस समय की जालिम सरकार ने बाबा जोरावर सिंह जी और बाबा फतेह सिंह जी को बहुत ही बेरहमी से गुरुद्वारा Fatehgarh Sahib में शहीद कर दिया था। भाई मोतीराम मेहरा जी ने जब पूरी वारदात को माता गुजरी जी को सुनाया तो माता जी ने ये वचन सुनकर वाहिगुरु जी का भाणा मानते हुए अरदास किया, तेरा किया मीठा लागे, और अपना शरीर त्याग दिया। जालिमों ने तीनों पवित्र शरीर गुरुद्वारा Fatehgarh Sahib के पीछे बह रही हंसला नदी के किनारे घने जंगलों में इसी स्थान पर फेंकवा दिया था। जंगल में बहुत भयानक जानवर रहते थे। एक बब्बर शेर ने अड़तालीस घंटों तक इन जानवरों से इन पवित्र शरीरों की रखवाली इसी स्थान पर की थी। दीवान टोडरमल और संगतों ने यहाँ आकर पवित्र शरीरों की संभाल की और इसी स्थान पर शरीरों का स्नान करवाकर बेबान में सजाकर संस्कार के लिए गुरुद्वारा श्री ज्योति स्वरूप साहिब ले जाया गया था।
तो ये जो स्थान आप देख रहे हैं ये वही स्थान है जहाँ पर हंसला नदी हुआ करती थी और इसी नदी में माता गुजरी और दोनों साहबजादों के शवों को फेंका गया था। और पहले नंबर पर जो आपने देखा वहाँ पर माता गुजरी जी का शव था, दूसरे नंबर पर जोरावर सिंह जी का और तीसरे नंबर पर फतेह सिंह जी का शव था। और जो मेरे सामने आप ये शेर देख रहे हैं, ऐसे ही एक शेर ने लगभग अड़तालीस घंटों तक इन तीनों शवों की रक्षा की थी। अब हम आ गए हैं गुरुद्वारा श्री ज्योति स्वरूप साहिब, जो कि Fatehgarh Sahib से डेढ़ किलोमीटर दूर चंडीगढ़ रोड पर पड़ता है। और ये वही स्थान है जहाँ पर माता गुजरी और दोनों साहिबजादों की संस्कार के लिए दीवान टोडरमल ने अपनी जहाजी हवेली को बेचकर सोने की मोहरों को सीधा खड़ा करके ये ज़मीन खरीदी थी।
बलिहारी गुर अपने ਦਿਉਹਾੜੀ ਸਦਵਾ, ਜਿਨ ਮਾਨਸ ਤੇ ਦੇਵਤੇ ਕੀਏ ਕਰਤ ਨਾ ਲਾਗੀ ਵਾ। ਜੇ ਸੋ ਚੰਦਾ ਉਗਵੇ ਸੂਰਜ ਚੜੇ ਹਜ਼ਾਰ, ਏ ਤੇ ਚਾਨਣ ਹੋਂਦਿਆਂ ਗੁਰ ਬਿਨ घोर अंधार। जप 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 जप।
यही वो जगह है जहां पर दोनों साहिबजादों का अंतिम संस्कार किया गया था।
जप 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 जीवा सतगुर नाम, जीवा सतगुर नाम, जीवा सतगुर नाम। गुर जी के दर्शन को बल जाओ, दर्शन को बल जाओ, गुर जी के दर्शन को बल जाओ।
अब हम उस जगह के दर्शन करेंगे जहां पर दीवान टोडरमल की जहाजी हवेली स्थित है। इसे जहाजी हवेली क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसकी जो बनावट है उस समय अगर दूर से देखा जाए तो ये एक समुद्री जहाज की तरह दिखाई देती थी, इसीलिए इसका नाम जहाजी हवेली पड़ गया था। ये वही हवेली है जिसे दीवान टोडरमल ने बेचकर छोटे साहिबजादों के संस्कार के लिए सोने की मोहरों को खड़ा करके उस जमीन को खरीदा था। दीवान टोडरमल की ये वही हवेली है जिसे बेचकर सुबह सरंग से उन्होंने सोने की मोहरें खड़ी करके माता गुजरी और दोनों साहबजादों के संस्कार के लिए ज़मीन खरीदी थी। इसी को जहाजी हवेली कहते हैं। ये कुर्बानी की बहुत बड़ी मिसाल है। पुरानी होने की वजह से इसने खंडहर का रूप ले लिया है, लेकिन अब इसका पुनः निर्माण फिर से शुरू किया गया है। अगर आप कभी Fatehgarh Sahib दर्शन करने के लिए आए तो इस जगह के दर्शन ज़रूर करें।
श्याम सुंदर तज नींद क्यों आए जी श्याम।
हम ये उम्मीद करते हैं कि आपने इस वीडियो के माध्यम से Fatehgarh Sahib के सभी ऐतिहासिक गुरुद्वारों व स्थानों के अच्छे से दर्शन किए होंगे। अगली बार जब आप कभी भविष्य में व्यक्तिगत रूप से Fatehgarh Sahib आएँ तो इन सभी स्थानों के दर्शन करना ना भूलिएगा। और आपको हमारी ये कोशिश कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताएं।
दूता लाई श्याम सुंदर।